दोस्तों, सातवें चरण शिक्षकों के लिए दो दो नए अपडेट आ गए दोस्तों, आइए उनके बारे में हम जानते हैं क्या है, क्या दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम पहला देख लेते हैं, नियोजन नियमावली नियमावली में बदलाव की तैयारी। तो देखिए क्या है कि प्रधान शिक्षकों व प्रधानाध्यापकों के तर्ज पर होगी शिक्षक नियुक्ति। देखिए आइए इसको हम पूरा देखते हैं न्यूज़ के माध्यम से। देखिए कि शिक्षा विभाग शिक्षक नियोजन नियमावली में बदलाव की तैयारी कर रहा है। शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने शिक्षा विभाग के अफसरों की एक साझा बैठक कर ली। जी हाँ, और शिक्षा मंत्री ने कहा है कि सातवें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति का पैटर्न प्रधानाध्यापकों और प्रधान शिक्षकों की भांति होगी। शिक्षकों की ये नियुक्ति विशेष वेतन पर करने पर विचार किया जा रहा है। जी हाँ, विशेष वेतन पर करने पर विचार किया जा रहा है। शुक्रवार को प्रभात खबर से बातचीत में शिक्षा मंत्री ने बताया कि शिक्षक नियोजन को पारदर्शी बनाने के प्रयास किए जा रहे हैं और सातवें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति दो तीन माह में शुरू हो जाएगी और शिक्षा विभाग पूरी तरह साफ सुथरे सिस्टम से नियुक्ति कराएगा। और उन्होंने विभागीय अफसरों से कहा कि पाँच साल से अधिक समय से एक ही जगह तैनात अफसरों और कर्मचारियों के तबादले किए जाएंगे और मंत्री सेल को ये जानकारी तत्काल दिए जाएंगे। साथ ही उन्होंने शिक्षा विभाग के दागी अफसरों को सूची अविलंब उपलब्ध कराने का भी निर्देश दिया। फिर देखिए आगे यहाँ पर कि पाँच मार्च से नए अफसरों का तबादला होना, तो ये आपका दिया हुआ है अलग, दूसरा अपडेट दूसरा दिया हुआ है। यहाँ हमारा इम्पोर्टेंट बात है कि प्रधानाध्यापकों और प्रधान शिक्षकों की भांति होगी और शिक्षकों की ये नियुक्ति विशेष वेतन पर करने पर विचार किया जा रहा है। ठीक है, तो ये आपका एक अपडेट हो गया। आइए दोस्तों इसका हम दूसरा अपडेट देखते हैं। आइए देखिए आपका यहाँ पर दूसरा दूसरा है अपडेट। देखिए कि मुख्यमंत्री बोले राज्य में जल्द ही बड़े पैमाने पर शिक्षकों की होगी बहाली। जी हाँ, आइए इनके बारे में देख लेते हैं क्या दिया हुआ है आ, न्यूज। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि राजनीति में क्या हो रहा है उससे उन्होंने कुछ लेना देना नहीं है। सभी वर्गों का सर्वांगीण विकास ही प्राथमिकता है। किशनगंज जिले में कई बड़ी परियोजनाएं पूरी हुई है, जिसमें कृषि कॉलेज भी शामिल है। आगे और विकास के रास्ते खोलने की योजना है। और समाधान यात्रा के दौरान शनिवार को प्राथमिक प्राथमिक विद्यालय भेड़िया डांगी में आयोजित जनसंवाद कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने ये बात कही। इस दौरान उन्होंने जनता की शिकायतों के समाधान का भी भरोसा दिलाया और सीएम ने वहां मौजूद टीईटी पास अभ्यर्थी से कहा कि राज्य में जल्द ही शिक्षकों की बड़े पैमाने पर बहाली होगी। और सीएम ने डेरामारी में पचपन करोड़ रुपए की लागत से अल्पसंख्यक आवासीय विद्यालय का भी उद्घाटन किया। यह वक्फ की ज़मीन पर बना है, ठीक है। और कार्यक्रम के दौरान ही जदयू के प्रदेश उपाध्यक्ष सह एवं पूर्व विधायक मुजाहिद आलम ने स्कूल के एकेडमी परिसर में आवासीय परिसर तक जाने के लिए अंडर पास या पुट अंडर पास पुट ओवरब्रिज बनाने की मांग की, ताकि छात्रों की अति व्यवस्था किशनगंज बहादुरगंज सड़क ना पार करना पड़े। और सीएम ने तुरंत अल्पसंख्यक कल्याण विभाग की प्रधान सचिव सफीना ए भवन निर्माण विभाग के सचिव कुमार रवि को कार्रवाई के निर्देश दिए। फिर आगे देख लीजिए, आगे यहाँ पर है कि रेशम धागा का उत्पादन देश खुशी जताई, तो ये आपका अलग है अपडेट, अलग बात है। फिर काफ़ी काम किया और आगे भी करना है, ये भी आपका देखिए आगे दूसरा अपडेट है। तो यहाँ आपका जो नीतीश जी बोले हैं, मुख्यमंत्री बोले हैं राज्य में जल्द ही बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली, तो ये आपका दूसरा अपडेट। दोस्तों सातवें चरण अपडेट पाने के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो सुना वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं।